राजधानी दिल्ली समेत उत्तर भारत में कड़ाके की ठंड ने सबका जीना मुश्किल कर रखा है। बता दें कि कल भी बुधवार 10 जनवरी को दिल्ली समेत उत्तर भारत में कड़ाके की ठंड देखने को मिली तो इसी दौरान पंजाब, बिहार, उत्तर प्रदेश और हरियाणा के कई हिस्सों में भी कोहरे की चादर देखने को मिली। और अब इसी बीच मौसम विभाग का अनुमान है कि आज यानी गुरुवार 11 जनवरी को दिल्ली और आसपास के इलाकों में 15 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से हवा चल सकती है। लेकिन राहत की बात यह है कि अब कोहरे की परत हटने लगी है। इसकी वजह से अधिकतम तापमान में बढ़ोतरी हो सकती है और लोगों को दिन के समय ठंड से राहत मिल सकती है। मौसम विभाग के अनुसार यूपी के अधिकांश जिलों में घना कोहरा छाया रहेगा। वहां बुधवार को अधिकतम तापमान 13 से 19 डिग्री के बीच तथा न्यूनतम तापमान 5 से 14 डिग्री के आसपास रहा। विभाग ने पूर्वी यूपी के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं पहाड़ी राज्यों जैसे जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में बर्फबारी और हल्की बारिश की वजह से मैदानी इलाकों में भी बर्फीली हवाएं चल रही हैं। बारिश होने की वजह से भीषण ठंड के साथ तापमान और गिरने की संभावना है। इसके अलावा मध्य प्रदेश के ग्वालियर और भिंड में ओलावृष्टि भी हुई है। इसके अलावा केरल और महाराष्ट्र में भी बारिश हुई है। बहरहाल आपकी इस पर क्या राय है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तब तक के लिए देखते रहिए India News.